क्या आप भी चाहते हैं आपका ये जीरो रिकॉइल स्प्रे हो जाए? तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने हैं कुछ ऐसी सेटिंग्स और आपको Sensitivity सेटिंग्स जिससे आपका एकदम जीरो रिकॉइल होने वाला है स्प्रे और क्लोज रेंज भी आपकी अच्छी हो जाएगी। तो पहले स्प्रे देखिए। कोई नहीं चाहता कि मेरा स्प्रे जीरो रिकॉइल ना हो, तो भाई सभी लोग चाहते हैं जीरो रिकॉइल मेरा स्प्रे हो जाए, मैं अच्छे से अच्छा बंदे को नॉक कर सकूं दूर से दूर। तो सब लोग नहीं कर सकते भाई, किसी को क्लोज रेंज आती है, किसी को लॉन्ग रेंज आती है। अगर आप भी अपनी लॉन्ग रेंज इंप्रूव करना चाहते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, बस आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी भाई, बिना मेहनत के कुछ नहीं है इस दुनिया में भाई। आप लोग सभी जानते हैं अगर आपको मतलब निकालना है तो कुछ करना पड़ेगा। तो उसके लिए आप लोग यहाँ पे देखिए, अगर कहीं पे जैसे दो सौ मीटर होता है तो हम लोग क्राउच करके एनिमी को नॉक करते हैं। कभी भी आप देखिएगा क्लासिक में आप, आप भी अपने को देखिए, जैसे 300 मीटर दूर होता है कभी भी होता है, हम लोग ज्यादा कर ज्यादा कर मैं बोल रहा हूँ, हमेशा नहीं, 90% लोग हम लोग लेट के ही स्प्रे मारते हैं। तो आप लोग आपको पता होना चाहिए कब स्प्रे लेट के मारना है, कब खड़े होके मारना है। चलिए मैं बताता हूँ आप अपनी खुद की Sensitivity कैसे सेट कर सकते हैं। सेंसिटिव पे जाते हैं, जैसे मैं सेंसिटिव पे क्लिक करता हूँ उसके बाद मैं आपको बताता हूँ टीपीपी नो स्कोप और एफपीपी नो स्कोप दो यहाँ पे आपको मिलती है, जो कि है आपको एडीएस वाले में। पहले मैं एडीएस की बात कर रहा हूँ, जेरो की बाद में बात करने वाला हूँ। एडीएस में भी दो Sensitivity है, एडी कैमरा और एडीएस। तो यहाँ पे मैं कैमरा की बात करता हूँ, एफपीपी नो स्कोप में जैसे मैं पूरा इसे ऑफ कर देता हूँ, अब देखिए मैं इसे मूव नहीं कर पा रहा हूँ करेक्टर को, और जेरो से तो मैं कर पा रहा हूँ लेकिन यहाँ पे मैं फिंगर से इसे मूव नहीं कर पा रहा हूँ। उसी जगह पे जैसे मैं इसे फुल करता हूँ, ज्यादा करता हूँ, देखिए अब कितनी ज्यादा मूवमेंट आ जाती है इस करेक्टर के अंदर। तो बस यही होता है, आप करेक्टर मूव करने के काम आती है टीपीपी नो स्कोप एडीएस वाली। तो बस आप इतना समझ लीजिए, बस आपके कैमरा इधर उधर होगा आपका एम, तो इसे आप परफेक्ट कर लीजिए। और एफपीपी नो स्कोप ये भी आपको सेम रखनी होगी, क्योंकि ये इसमें केवल स्विच का ऑप्शन होता है, टीपीपी एफपीपी वाला ऑप्शन है, इसी को अगर स्विच करते हैं बस यही बदल जाती है और बाकी सेम वर्क होता है। एपीपी में आपका करेक्टर इधर उधर मूव हो रहा है वो फर्क होता है। उसके बाद टीपीपी तो आपको बता दिया। और रेड डॉट आती है, red dot two X three X four X कैसे सेट कर, जैसे मैं रेड डॉट पूरा डाउन कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ स्कोप में क्या फर्क आता है। तो यहाँ पे मैं two X sorry red dot लगा लेता हूँ, उसके बाद देखिए मैं मूव नहीं कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं जेरो से चाहूँ तो कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे जेरो से देखिए आराम से हो रहा है, लेकिन यहाँ पे फिंगर से मैं नहीं कर पा रहा हूँ। तो यही होता है कैमरा Sensitivity, तो इसी काम आती है। बिना फायरिंग के आप स्कोप इधर उधर एडजस्ट कर सकते हैं, अपने टारगेट पे एडजस्ट कर लीजिए, बस यही है इसका यूज होता है। उसके बाद जब फायरिंग करते हैं तो उस दूसरी Sensitivity काम आती है, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं आपको और भी Sensitivity बता देता हूँ और बता देता हूँ कैसे आपको सेट करनी है। तो रेड डॉट को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए, जो आप रखना चाहते हैं, जैसे मैं पचास रखता हूँ, बस इतना परफेक्ट होता है। Three X, four X, six X अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए, जैसे रेड डॉट में जैसे मैंने बता दिया। अब बात करते हैं एडीएस Sensitivity, इसमें भी आता है TPP no scope, FPP no scope, ये भी मैंने आपको बताया, सेम वर्क करता है, बस ये फायरिंग के टाइम वर्क करता है। अभी मैंने इसे जीरो कर दिया, तो अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैं मूव कर पा रहा हूँ, लेकिन जैसे मैं फायरिंग करके मूव नहीं कर पा रहा हूँ, जैसे ही मैं फायरिंग करता हूँ और मैं मूव नहीं कर पा रहा हूँ, बस यही काम होता है। अब ये फायरिंग के काम आता है, जैसे मैंने पहले बताया आपका करेक्टर इधर उधर होगा और अब ये फायरिंग के काम आएगा, जब फायरिंग करेंगे तब ये इधर उधर होगा। तो बस टीपीपी एफपीपी दोनों एक ही है, जैसे मैंने आपको पहले बता दिया, बस स्विच करना होता है। आप जितना टीपीपी रखें नो स्कोप, उतना एफपीपी नो स्कोप रखें, दोनों सेम ही रख लीजिए, आपको पता चल जाएगा फर्क। और आप चाहे तो इधर उधर करके देख भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बताते हैं अगली Sensitivity रेड डॉट की। रेड डॉट अभी जैसे मैंने जीरो कर दिया और उसके बाद यहाँ पे मैं आपको फायरिंग करके देता हूँ। अभी देखिए मैं इसे मूव कर पा रहा हूँ, जैसे ही मैं इसे फायरिंग के साथ मूव करना चाहूंगा तो ये मूव नहीं होगा और एक जगह पे रुक जाएगा, आप लोगों को पता है, और ये रिकॉयल होने लगेगा। तो बस इसे रिकॉयल को कंट्रोल करने के लिए हम लोग इसकी Sensitivity को बढ़ाते हैं, क्योंकि हम लोग फिंगर से नीचे ड्रैग करते हैं जिससे रिकॉयल कंट्रोल हो जाए। और रिकॉयल दो प्रकार का होता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा कौन कौन सा रिकॉयल। तो उसके बाद अभी इसे कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसकी Sensitivity को बढ़ा देते हैं, जिससे हम लोग का स्कोप ऊपर जा रहा था वो एक जगह स्टेबल हो जाए, हम ड्रैग कर सकें। उसके लिए हम इसे बढ़ा देते हैं थोड़ा सा सौ, तो कम से कम आप लोग सौ जरूर रखिए। रेड डॉट है क्योंकि इसकी Sensitivity ज्यादा ही लगती है, एक सौ बीस तक लोग यूज करते हैं, तो आप भी आप इतनी भी यूज कर सकते हैं। अगर आप न्यू प्लेयर हैं तो आप कम ही यूज करें, आप टाइम पे टाइम बढ़ाते रहिएगा और आपकी परफेक्ट हो जाएगी। आप अच्छा जीरो रिकॉयल दे सकते हैं अपनी एडीएस से भी। तो यहाँ पे सेट कर लेते हैं, टू एक्स भी कर लेना, जैसे रेड डॉट को मैंने आपको बताया। आगे बढ़ते हैं, अभी बहुत सारी Sensitivity हैं जिसे बताना है, बहुत टाइम लगने वाला है। तो यहाँ पे टीपीपी और करेक्टर, यहाँ पे कैमरा पैरासूट वाला आप थोड़ा सा इंक्रीज कर लीजिएगा, यही काम आता है और बाकी ये खास काम नहीं आते हैं। उसके बाद यहाँ पर हैं जेरो, जेरो तो इसे मैंने ऑफ कर दिया था आप लोगों को बताने के लिए, एडीएस के लिए। तो यहाँ पे मैं ऑन करता हूँ, ऑन करने के बाद अभी आप देखेंगे यहाँ पे जेरो Sensitivity आती है और नीचे एक रहेगी एडीएस जेरो Sensitivity. तो यहाँ पे टीपीपी स्कोप आप देखिए यहाँ पे एकदम आसानी से मूव कर पा रहा हूँ अपने जेरो से। उसके बाद जैसे यहाँ पे जेरो को यहाँ पे जाता हूँ, इसे मैं पूरा बंद कर देता हूँ, ऑफ कर देता हूँ, सॉरी कम कर देता हूँ। उसके बाद देखिए मैं एडीएस से कर पाऊंगा और फिर यहाँ पे जेरो से नहीं कर पा रहा हूँ। जेरो से कैमरा रोटेशन करने के लिए इसे बढ़ाना पड़ेगा, आप जानते हैं टीपीपी नो स्कोप जैसे है, इसे आपको बढ़ाना ही पड़ेगा। यहाँ पे तीन सौ पच्चीस में यूज करता हूँ और एफपीपी में भी सेम काम आता है, बस एफपीपी स्विच करेंगे तभी यह काम आने वाला है। आपको ये बता दिया था पहले ही, जैसे एफपीपी मैंने स्विच कर लिया, ये भी आपका सेम काम आने वाला है। तो इसे आप लोग दोनों बराबर रखिएगा। प्लस करते टाइम हम लोग कभी कभी स्विच कर देते हैं एफपीपी में, तो आप लोग यहाँ पे जेरो वाला भी सेम कर लीजिए। और रेड डॉट की बात करते हैं, रेड डॉट जैसे बता देता हूँ आप सारे स्कोप उसी प्रकार से सेट करिएगा। तो यहाँ पे रेड डॉट को जैसे मैंने फुल है यहाँ पे तीन सौ है, इसे मैं पूरा कम कर देता हूँ। अभी मैंने स्कोप खोला नहीं, अब रेड डॉट को यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद स्कोप खोलता हूँ और यहाँ पे मूव नहीं कर पा रहा हूँ अपने जेरो से। एडीएस से चाहूँ तो मैं कर सकता हूँ, लेकिन जेरो से फोन टिल्ट करने पे यहाँ पे नहीं हो रहा है। तो आप यहाँ पे रिकॉल भी कंट्रोल आप कर सकते हैं, ये क्योंकि रिकॉल कंट्रोल इसका कोई चांस नहीं होता है, रिकॉल कंट्रोल हो जाएगा, लेकिन बस ये होता है रोटेशन आप इसे नहीं दे सकते। तो अगर आप कितने रोटेशन देना चाहते हैं कैमरा की, कितना आप मूव करना चाहते हैं, बस इसे इतना सेट कर सकते हैं। जो जेरो होती है बस इसी काम आते है, इसका रिकॉल से कोई मतलब नहीं है। तो इससे इसी प्रकार से आप सारे स्कोप पार्टिकुलर स्कोप को आप सेट कर लीजिएगा। टू एक्स को बस जैसे मैं आपको करके दिखा देता हूँ, आपको समझ आ जाएगा दोबारा। तो अभी देखिए मैं फायरिंग करते टाइम तो मूव कर पा रहा हूँ, लेकिन इस समय मैं मूव नहीं कर पा रहा हूँ। बस यही काम आता है, फायरिंग वाला दूसरी Sensitivity होती है और ये दूसरी Sensitivity होती है। बस मैं यही बताना चाहता हूँ, Sensitivity अगर रिकॉल कंट्रोल करना है तो इसकी छेड़छाड़ नहीं की जाती है, नीचे करनी होती है, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। आप यहाँ पे रोटेशन के लिए इस इसकी Sensitivity आप लोग सेट कर सकते हैं। आप देख पाएंगे कितनी अच्छे से टारगेट टू टारगेट यहाँ पे मूव कर पा रहा हूँ। इस चीज़ के लिए इसे यूज किया जाता है। इसका जीरो इसका जीरो रिकॉल या रिकॉल में कोई भी फर्क नहीं होता है। तो चलिए मैं बताता हूँ और आगे की Sensitivity आपको बता देता हूँ, क्योंकि वीडियो जानता हूँ लॉन्ग हो रही है। तो यहाँ पे चलता हूँ जेरो में। जेरो में जैसे जाने के बाद आप इसी प्रकार से two X, three X, four X लीजिएगा। आप चलते हैं आगे एडीएस जीरो Sensitivity. तो इसमें भी TPP no scope, FPP no scope, ये भी आपको मैं बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी बता देता हूँ। तो इसे मैंने कम कर दिया। तो ये क्या है, अभी मैं मूव कर पा रहा हूँ जेरो से आराम से, जैसे फायरिंग करता हूँ ये रुक जाता है। तो ये हुआ एडीएस। एडीएस जिसमें लाग जाए समझ लीजिए वो आपका रिकॉल कंट्रोल करने की काम आती है। एपीपी में भी आपका यही सेम काम होता है। अब दोनों अलग अलग नहीं है, दोनों सेम है, बस स्विच का ऑप्शन है, जैसे कि एपीपी स्विच होता है और टीपीपी एफपीपी ये स्विच का ही काम होता है। तो आप ये दोनों आप समझ जाएंगे। तो जैसे यहाँ पे मैं किया, उसके बाद यहाँ पे मूव कर पा रहा हूँ, फायरिंग करते टाइम मूव नहीं कर पा रहा हूँ, बस यही काम आता है और ज़्यादा इसका विशेष काम नहीं है, बस ये। लेकिन हिप फायर में बहुत ज़्यादा काम आता है, उस पर अलग वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल इसे आप मैं यूज करता हूँ 325 के करीब मैं यूज करता हूँ टीपीपी एफपीपी दोनों, क्योंकि स्विच करता हूँ कभी रश करने के टाइम ऊपर चढ़ने का, आप लोग जानते हैं इसका यूज होता है ये। उसके बाद रेड डॉट की बता देता हूँ, रेड डॉट से मैं बता देता हूँ और पर्टिकुलर आप सभी स्कोप की Sensitivity अपने हिसाब से सेट कर लीजिए। इसे मैं कम कर देता हूँ। अभी देखिए मैं कितनी जल्दी जल्दी मूव कर पा रहा हूँ। पहले इसको खोलता हूँ और अभी देखिए मैं मूव कर पा रहा हूँ जेरो से, और जैसे ही फायरिंग करना शुरू करता हूँ और ये रुक जाता है। तो बस ये है जेरो। जैसे ही फायरिंग, अब जब फायरिंग करते हैं, फायरिंग करने पर कोई भी स्कोप लगा हो वो काम आता है आपकी एडीएस जीरो Sensitivity. तो इसे रिकॉल कंट्रोल में बहुत ज्यादा मदद होती है। अभी मैं बताऊंगा आपको रखना कितना चाहिए, आपके लिए क्या 300 जरूरी है, इतना ही रखें या 325 रखें, तो उसके लिए आपको कितना रखना चाहिए मैं आपको बता दूंगा, आप इजी समझ जाने वाले हैं। थ्री एक्स फोर एक्स अपने हिसाब से ये सभी Sensitivity सेट कर लीजिए। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे मैं थ्री एक्स का बता देता हूँ। थ्री एक्स जैसे मैं इसे मूव कर पा रहा हूँ, फायरिंग करने टाइम इसे मूव नहीं कर पा रहा हूँ, और यहाँ पे मेरा रिकॉल कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए यहाँ पे रिकॉल कंट्रोल करने के लिए मैं इसे सेंसिटिव बढ़ा देता हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे जेरो कितना भी फ़ोन नीचे कर लूँ लेकिन ये कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। तो जेरो सेंसिटिव यहाँ पे थ्री एक्स की मैं यूज करता हूँ 240, और उसके बाद स्प्रे आप देखिए कितना अच्छा जाता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये फिलहाल ये गन मैंने ज़्यादा यूज किया नहीं तो इसलिए कंट्रोल नहीं हो पा रही है। उसके बाद सेंसिटिविटी मैं आपको दिखा देता हूँ कौन कौन सी यूज करता हूँ। तो सबसे पहले एडीएस आती है, एडीएस और जैरो दो ही आपको सेंसिटिविटी मिलती है। इसे मैं पहले सेपरेट बंद कर देता हूँ, मैं इसका यूज नहीं करता हूँ सेपरेट का। ये सेंसिटिविटी ध्यान से देखिए, ये मेरी सेंसिटिविटी है जो मैं यूज कर रहा हूँ, और एडवांस में भी मैं यूज करता हूँ, वो भी आप लोग देख लीजिए। एडवांस में एम फोर है, ए के एम है, स्कारल है, बहुत सारी गन है। तो एक एक करके मैं आपको बता रहा हूँ। ए के एम की आप देख लीजिए, उसके बाद स्कारल भी है। यहाँ पे सारी सेंसिटिविटी आपको दिख जाएंगी, क्या उन कौन कौन सी मैं यूज करता हूँ। एडीएस और जेरो दोनों ही दिखने वाली है। स्कारल भी आप लोग देख लीजिए और गरोजा गर्जा भी आप लोग देख लीजिए कैसे मैं यूज करता हूँ। इसकी सेंसिटिविटी बहुत कम है, सेवन की मैंने बहुत सेंसिटिविटी कम करके ही रखी है। आप देखिए कितना ऊपर नीचे आपको देखने को मिलते हैं। नई वाली गन है, इसका भी मैंने सेट किया है, कभी कभी यूज करना पड़ जाता है। उसके बाद यहाँ स्नाइपर मैं यूज नहीं करता, इसे एग्जिट करता हूँ। और डीएमआर आप देख लीजिए एमके ही है केवल। और एसएमजी भी मैं यूज करता हूँ, जैसे ऊजी मोस्ट यूज्ड गन है, ये यूजी है, यूएमपी 45 है, तो ये दो यूज करता हूँ। एलएमजी शॉटगन है नहीं कोई, एलएमजी में भी आप लोग देख लीजिए यूज करता हूँ, मशीन गन है। और यहाँ पे डीपी, डीपी भी यूज करनी पड़ती है कभी-कभी, ज़्यादा मैं उसका यूज करता नहीं, इग्नोर कर देता हूँ। एक ही में बैरल मिल जाए तो वो मैं ले लूँगा, और कोई गन यूज करता नहीं। और अगर आपको इसका सेंसिटिव कोड चाहिए तो अगर आप यहाँ तक देखे हैं ब्लू हार्ट कमेंट करिए, मैं सबको सेंसिटिव कोड दे दूंगा। अगर आपको सेंसिटिव कोड चाहिए तो आपको कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा, आप वहां से कॉपी कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद है, पसंद है तो लाइक करें, चैनल का सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक ले bye bye, thank you for watching, जय हिंद जय भारत। और हाँ, आपको एक टिप्स देनी थी, मैं भूल गया, मैं आपको बता देता हूँ। रिकॉल दो प्रकार के होते हैं, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल। अगर आपका स्कोप ऊपर की ओर जा रहा है फायरिंग करते हुए टाइम तो आपका थोड़ी सी सेंसिटिविटी आपको बढ़ानी पड़ेगी। अगर आपका स्कोप यहाँ पे जैसे मैं बढ़ा देता हूँ रेड डॉट की मेरा, क्योंकि ऊपर जा रहा है, और उसके बाद जैसे मैं फायरिंग करता हूँ उसके बाद काफ़ी बार लेफ्ट राइट जाने लगता है। आप सभी को होता होगा, जैसे फायरिंग करते हैं लेफ्ट और राइट जाने लगता है। तो हमें क्या करना है, तो आपको थोड़ी सी सेंसिटिविटी घटानी है, ज़्यादा नहीं, थोड़ी थोड़ी घटा के और बढ़ा के आप परफेक्ट कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छी टिप्स है, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी।